बच्चों, Polarization को समझने से पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि आज के इस आर्टिकल में थ्योरी के साथ साथ मैंने कुछ प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशंस ऐड की हैं ताकि हम इस आर्टिकल को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकें। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि Polarization क्या होती है। तो Polarization वेव्स का एक फिनोमेना है और ये क्या फिनोमेना है इसको हम एक डेमोन्स्ट्रेशन से समझते हैं। बच्चों, आप देख रहे हैं कि मेरे हाथ में इस वक्त एक स्लिंकी है जिसमें मैं वेव्स जनरेट कर सकता हूँ। वेव्स किस डायरेक्शन में जनरेट होंगी ये डिपेंड करता है कि मेरे हाथ की मूवमेंट किस एक्सिस में है। अगर मैं हाथ को वाई एक्सिस में मूव करूंगा तो हमारे पास जो वेव्स जनरेट होंगी, जो क्रस्ट और ट्रफ होंगे, वो वर्टिकल एक्सिस में होंगे लाइक this. और अगर मैं हाथ को हॉरिजॉन्टल मूव करूंगा तो फिर हमारे पास जो वेव्स होंगी वो भी एक हॉरिजॉन्टल वेव होगी लाइक this. और अगर मैं किसी और एंगल पर करता हूँ, जैसे मैं हाथ को ऐसे वाइब्रेट करता हूँ, तो फिर आपके पास वेव्स भी उसी एंगल पर जनरेट होंगी। ऐसा ही होता अगर मैंने दरमियान में ये रॉड ना रखा होता। देखिए ये रॉड क्या कर रहा है, ये रॉड कुछ ऐसा करेगा कि हर डायरेक्शन में वेव प्रोड्यूस होने से रोकेगा। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर मैं हॉरिजॉन्टल हाथ को वाइब्रेट करूंगा हॉरिजॉन्टली तो फिर हमारे पास वेव्स भी हॉरिजॉन्टली जनरेट होनी चाहिए लाइक this. लेकिन जरा देखें, अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टली अपने हाथ को मूव कर रहा हूं तो आप देख रहे हैं कोई खास क्रस्ट ऑफ हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में नहीं बन रहे, क्योंकि अगर आप देखें यहाँ पर तो हमारे पास ये जो हर्डल है, ये जो ऑब्स्टेकल है, ये जो रुकावट है, ये हॉरिजॉन्टल वेव जनरेट होने से रोक रही है। लेकिन अगर आप वर्टिकल हाथ को मूव करेंगे तो क्योंकि ये वर्टिकल स्प्रिंग को अलाउ करेगा मूव करना, तो वर्टिकल वेव्स यहां पर जनरेट की जा सकती हैं। देख रहे हैं आप लोग, तो इसका मतलब हमारे पास वर्टिकल वेव्स जनरेट हो सकती हैं, लेकिन हम हॉरिजॉन्टल वेव्स जनरेट नहीं कर सकते, चाहे मैं हॉरिजॉन्टल मूव ही क्यों ना कर लूं हाथ को। और अगर मैं किसी और एंगल पर भी मूव करूं तो मेरा हाथ किसी और एंगल पर मूव कर रहा होगा, लेकिन जो वेव्स हैं वो वर्टिकल ही जनरेट होगी, क्योंकि सिर्फ इस रुकावट ने वर्टिकल वेव्स को ही आगे जाने देना है। ये जो मेरे पास फिनोमिना है जिसमें मैं वेव्स जनरेट कर रहा हूं हर डायरेक्शन में, लेकिन आगे रुकावट से सिर्फ एक डायरेक्शन में, एक एक्सिस में वेव जा रही है, इसे कहते हैं Polarization. तो what is polarization? Polarization में आप वेव की वाइब्रेशन को किसी एक प्लेन में रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, उसको मजबूर करते हैं कि वो किसी एक प्लेन में मूव करे। आप हाथ को जिधर मर्जी मूव कर लें, आपकी जो वेव्स हैं वो सिर्फ वर्टिकल ही जनरेट हो सकती हैं। ये है Polarization का फिनोमिना। दो बातें यहां समझने वाली हैं कि ये Polarization का फिनोमिना मैंने आपको स्प्रिंग से समझाया, जबकि चैप्टर जो है वो लाइट का है। तो क्या Polarization का फिनोमिना लाइट में भी एग्जिस्ट करता है? आज हमने इसकी खोज करनी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, Polarization का जो फिनोमिना है वो सिर्फ transversewaves के लिए है, या दूसरे अल्फाज में अगर मैं बोलूं कि अगर कोई वेव Polarization शो कर रही है तो फिर वो ट्रांसवर्स होगी।
लॉन्गिट्यूडनल वेव्स जो हैं वो Polarization नहीं कर सकती। तो ये हमारे पास सबसे पहले Polarization का इंट्रोडक्शन हो गया। मैंने अभी लाइट की तरफ नहीं गया, मैंने सिर्फ आपको सिंपली बताया कि Polarization क्या होता है कि जब आप बहुत से प्लेन ऑफ वाइब्रेशंस हो सकते हैं, लेकिन आप कोई ऐसी रुकावट डाल दें कि आपको सिर्फ एक प्लेन ऑफ वाइब्रेशन मिले, आप रिस्ट्रिक्ट कर दें प्लेन ऑफ वाइब्रेशन को, जैसे इस केस में सिर्फ वर्टिकल प्लेन ऑफ वाइब्रेशन मिल सकता है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Polarization, और ये सिर्फ और सिर्फ ट्रांसवर्स वेव ही शो कर सकती हैं। बच्चों ये जो चीज़ मैंने अभी आपको प्रैक्टिकली डिमॉन्स्ट्रेट की है ये डायग्राम में यूं है। तो आपने देखा है कि ये हमारे पास एक ऑब्स्टेकल है, ये ऑब्स्टेकल में जो रुकावट है वो आप देख रहे हैं वो वर्टिकल डायरेक्शन में इस तरह से है कि वो वर्टिकल वेव को तो अलाउ कर सकती है, वेव ऐसे जो जा सकती है। तो ये देखें जब वर्टिकल वेव उसमें एंटर हुई थी तो वो क्योंकि रुकावट की डायरेक्शन भी ऐसे है कि वो वर्टिकल को अलाउ कर रहा है, इसलिए आगे से वेव आगे जा रही है। लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं कि यहाँ जो हमारे पास रुकावट है वो कुछ इस तरह से है कि वो सिर्फ हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वेव आगे जा, जाने दे सकती है। मैं वर्टिकल वेव एंटर कर रहा हूँ, तो जब मैं वर्टिकल एंटर करूंगा तो वो रे जो है वो ब्लॉक हो जाएगी वो वेव, और आगे कोई वेव जो है वो नहीं जाएगी। ठीक है, ये दोनों चीजें मैंने भी आपको डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखाई। तो स्टूडेंट्स यही आर्टिकल है जो कि मैंने आपको स्प्रिंग के लिए भी समझाया, वो हम लोगों ने लाइट के लिए देखना है। ठीक है जी, याद रखिएगा हमारे जो लाइट के आम सोर्सेज हैं जैसे कि ये टॉर्च है या इनकैंडेसेंट बल्ब होता है या हमारे पास सूरज से निकलने वाली जो रोशनी है, ये जो रोशनी है अगर आप इसको देखें तो ये एक अनपोलराइज्ड लाइट है। अनपोलराइज्ड का क्या मतलब है? अनपोलराइज्ड का मतलब ये है कि अगर आप इसकी वेव्स को स्टडी करें तो इसकी वेव्स जो है वो हर डायरेक्शन में होती हैं, यानी कुछ वेव्स वर्टिकल भी होंगी, कुछ हॉरिजॉन्टल भी होंगी, कुछ किसी और एंगल पर भी होंगी, यानी हर एंगल पर आपको वेव मिलेगी। ऐसी वेव्स जिसमें वाइब्रेशन हर डायरेक्शन में मौजूद होती हैं उन्हें हम कहते हैं कि ये एक अनपोलराइज लाइट है। तो ये मैंने आपके सामने बात लिखी है कि Ordinary light जो है वो क्या होती है, जब light waves emitted from a source such as candle flame, जैसे टॉर्च हो गया, filament of a bulb, bulb का फिलामेंट हो गया, और द सन या जो सूरज से रोशनी आ रही है वो क्या है, वो अनपोलराइज या नॉन पोलराइज है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि उसमें किसी एक डायरेक्शन में वाइब्रेशन नहीं होती बल्कि हर डायरेक्शन में वाइब्रेशंस होती हैं। It contains vibrations in all planes. लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि जब हम स्प्रिंग की वाइब्रेशन की बात करते हैं तो उसमें हम बात करते हैं कि स्प्रिंग का मटेरियल वाइब्रेट कर रहा है। जब हम रस्सी की वाइब्रेशंस की बात करते हैं तो उसमें रस्सी के अंदर जो पार्टिकल्स हैं, जो मटेरियल है वो वाइब्रेट करता है। लाइट के अंदर कौन है जो वाइब्रेट करता है? तो याद रखिएगा आगे चल के आप लोग पढ़ेंगे सेकंड ईयर में कि लाइट की जो वेव है उसमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स होते हैं जो वाइब्रेट करते हैं। तो जब मैं कहता हूं कि लाइट अनपोलराइज है, इसका मतलब लाइट की वाइब्रेशंस हर डायरेक्शन में है। वो किस चीज की वाइब्रेशंस हर डायरेक्शन में है? इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स की वाइब्रेशन। इसलिए मैंने लिखा it contains electric and magnetic vibrations in all planes. तो ये हमारे पास फिर से बता दूं कि जो टॉर्च है इसकी जो ये लाइट है, ये लाइट बेसिकली अनपोलराइज है। और मैं क्या चाहता हूं, मैं वही स्प्रिंग वाला काम करना चाहता हूं। मैं ये चाहता हूं कि इस लाइट की जिसकी वाइब्रेशंस हर प्लेन में है, मैं इसके आगे कोई ऐसी चीज रखूं कि इसकी वाइब्रेशंस अब हर प्लेन में ना रहें बल्कि सिर्फ एक प्लेन में जाएं, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले स्प्रिंग में करके दिखाया। तो लाइट में ये चीज कैसे अचीव करेंगे ये अभी हम देखेंगे, लेकिन अगर मैंने ये अचीव कर ली तो इसको कहेंगे ये Polarization है लाइट की। तो इसमें आप क्या करेंगे, Polarization में आप क्या कर रहे हैं कि आपके पास एक लाइट है जिसकी वाइब्रेशंस हर प्लेन में है, यानी अनपोलराइज लाइट है, और आप उससे एक ऐसी लाइट बनाएंगे जिसकी वाइब्रेशन सिर्फ एक प्लेन में होगी, यानी लाइट पोलराइज हो जाएगी। तो अनपोलराइज से पोलराइज लाइट बनाना, इसे Polarization कहते हैं। या आसान अल्फाज में लाइट की जो वाइब्रेशंस हैं इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स की, जो कि हर डायरेक्शन में होती है Ordinary light की, उसको रिस्ट्रिक्ट करना सिर्फ एक प्लेन में, उसे हम कहते हैं Polarization. तो अब डेफिनेशन पढ़ते हैं। Polarization is the process by which the electric and magnetic vibrations of light waves are restricted. हम उसको रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, महदूद कर देते हैं to a single plane of vibration. कैसे करेंगे अभी हम डिस्कस करते हैं, लेकिन मैं पहले बात बता चुका हूं आपको कि polarization is the property exhibited by transverse waves only. अगर लाइट ने Polarization कर दी, जो कि अभी हम देखेंगे, तो फिर आप क्या नतीजा निकालेंगे कि अगर इसने Polarization कर दी तो Polarization तो सिर्फ ट्रांसवर्स वेव करती है, तो इसका मतलब लाइट कैसी वेव होगी, लाइट भी एक ट्रांसवर्स वेव होगी, ठीक है। It does not occur for longitudinal wave such as sound wave. तो लॉन्गिट्यूडनल वेव में Polarization नहीं हो सकती, ठीक है। जो अनपोलराइज लाइट है जैसे ये बल्ब वगैरह, उसका ये सिंबल देख लें, ठीक है। तो इस तरह से हम हर डायरेक्शन में एरो बनाते हैं ताकि पता चले कि अनपोलराइज लाइट है। तो अनपोलराइज लाइट से पोलराइज लाइट कैसे बनानी है, आइए स्टूडेंट्स जरा देखते हैं। बच्चों लाइट को पोलराइज करने के लिए, यानी कि उसकी वाइब्रेशंस को सिर्फ एक प्लेन में रिस्ट्रिक्ट करने के लिए हमारे पास भी कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जो लाइट की वाइब्रेशंस को सिर्फ एक प्लेन में आगे जाने की इजाजत दे और बाकी प्लेन्स में रोक ले। अब ऐसी चीज हमारे पास एग्जिस्ट करती है और उसको हम कहते हैं डाइकोरिक सब्सटेंस, और उसका एक कमर्शियल नेम पोलराइड है, ठीक है। ये डिफरेंट सब्सटेंसेस हो सकते हैं, मटेरियल्स होते हैं ये, ठीक है। जैसे हमारे पास क्विनीन आयोडोसल्फेट जो है वो भी एक डाइकोरिक सब्सटेंस है। अब डाइकोरिक सब्सटेंस को अगर आप गौर से देखें तो उसमें हमारे पास एटम्स इस तरह से तरतीब से जुड़े होते हैं कि एटम्स की लेयर्स के दरमियान कुछ ऐसी स्पेसिंग बन रही होती है। इस स्पेसिंग को आप देखें, ये क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस कहलाता है। इस एक्सिस की खास बात यह है कि लाइट सिर्फ इसी एक्सिस के पैरेलल पास कर सकती है, बाकी डायरेक्शंस में लाइट आगे पास नहीं करेगी। तो अगर हमारे पास एक अनपोलराइज लाइट है जिसकी वाइब्रेशंस हर डायरेक्शन में है, मैं अगर उसके सामने एक डाइकोरिक सब्सटेंस रखूं तो वो सारी डायरेक्शंस वाली जो लाइट है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और सिर्फ एक डायरेक्शन में लाइट को आगे जाने देगा। यानी अनपोलराइज लाइट होगी, लेकिन उस सब्सटेंस में से जब गुजरेगी तो सिर्फ क्योंकि एक डायरेक्शन में होगी तो वो पोलराइज्ड हो जाएगी लाइट। तो अनपोलराइज लाइट से ये जो पोलराइज लाइट बनी है इसी को तो Polarization कहते हैं। तो आज मेरे पास इस तरह का एक सब्सटेंस मौजूद है, ठीक है। तो ये जो आप मेरे हाथ में शीट देख रहे हैं ये एक पोलराइड शीट है। यानी पोलराइड शीट का मतलब ये हुआ कि इसके अंदर जो आपको नजर नहीं आ रहे लेकिन एटम्स की इस तरह की लेयर्स हैं कि लाइट सिर्फ एक डायरेक्शन में ही आगे जा सकती है। तो अगर मैं इसको अनपोलराइज लाइट के आगे रखूंगा तो मेरे पास जो लाइट इससे आगे निकलेगी वो एक पोलराइज लाइट होगी, वो सिर्फ और सिर्फ एक प्लेन में उसकी वाइब्रेशंस होगी, बाकी प्लेन्स में नहीं होंगी। तो जरा देखिए, मेरे पास ये एक टॉर्च है और मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि जो टॉर्च से निकलने वाली Ordinary light होती है ये एक अनपोलराइज लाइट होती है, यानी इसकी वाइब्रेशंस हर डायरेक्शन में होंगी। तो मैं क्या करता हूं, मैं इसको पोलराइज करना चाहता हूं तो मैं इसके आगे एक पोलराइड रख दूंगा। जब मैं पोलराइड रखूंगा तो ये जो अब लाइट आपके कैमरा तक आ रही है ये हमारे पास एक पोलराइज लाइट है। लाइट की Polarization इस तरह से होती है। ये जो मेथड मैं आप लोगों के सामने शो कर रहा हूं, इस मेथड को बुक एक नाम देती है और वो नाम है सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन। क्योंकि अगर आप गौर करें तो हमारे पास अनपोलराइज लाइट में हर वाइब्रेशन मौजूद थी, लेकिन कुछ वाइब्रेशंस एब्जॉर्ब हो गई और सिर्फ एक डायरेक्शन की वाइब्रेशंस आगे गई हैं, तो ये सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन के जरिए वो Polarization कर रही है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये लाइट जो आगे मिल रही है वो पोलराइज है तो मैं ये कैसे मान लूं? क्योंकि अगर आप गौर करें तो दिखने में पोलराइज और अनपोलराइज में कोई फर्क नहीं है। यानी अगर आप देखें ये हमारे पास अनपोलराइज लाइट है, तो जब मैं इसके आगे ये डाइकोरिक सब्सटेंस ये पोलराइज लेकर आता हूं तो सिर्फ इंटेंसिटी ही कम हुई है ना, बाकी लाइट तो वैसे ही दिख रही है। तो ये अनपोलराइज लाइट है, ये पोलराइज लाइट है, तो मुझे कैसे कंफर्म होगा कि ये जो लाइट अब आप देख रहे हैं ये पोलराइज लाइट है? तो इसके लिए हम इसी एक्सपेरिमेंट को थोड़ा सा मजीद आगे बढ़ाते हैं, और वो क्या है, अगर आपने ये कंफर्म करना है कि जो लाइट आप देख रहे हैं वो अनपोलराइज या पोलराइज है, तो उसका एक तरीकेकार है और वो ये है कि आप पोलराइड को रोटेट करें। अगर आप पोलराइड को रोटेट करेंगे, क्योंकि वो लाइट को सिर्फ एक एक्सिस में जाने देता है, तो जैसे जैसे आप उसको रोटेट करेंगे आहिस्ता आहिस्ता वो लाइट जो पास कर रही है उसकी अमाउंट कम होना शुरू हो जाएगी, लाइट की इंटेंसिटी कम होना शुरू हो जाएगी। और लाइट की इंटेंसिटी अगर कम हो रही है इसका मतलब आपकी जो लाइट थी वो पोलराइज थी, उसमें वाइब्रेशन सिर्फ एक प्लेन में थी। और अगर हमारे पास आप उसको रोटेट करते करते बिल्कुल परपेंडिकुलर ले आएंगे तो फिर क्योंकि जो पोलराइज लाइट है वो वर्टिकल एक्सिस में, जबकि जो आपका क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस है वो हॉरिजॉन्टल हो गया, तो ये वर्टिकल है वो हॉरिजॉन्टल, तो इसमें से पास नहीं कर सकेंगे, तो लाइट ब्लॉक हो गई और आगे कोई लाइट पास नहीं करेगी। तो आसान अल्फाज में अगर खुलासा करूं तो ये है कि किसी लाइट के बारे में कैसे पता चल सकता है कि वो पोलराइज है या अनपोलराइज है। उसके सामने एक डाइकोर मटेरियल को रोटेट करें, अगर रोटेट करने से इंटेंसिटी कम ना हो तो इसका मतलब अनपोलराइज लाइट है, और अगर इंटेंसिटी कम हो और एक वक्त पर जीरो हो जाए तो वो पोलराइज लाइट है। आइए अब मैं आपको बताता हूं कि इसको कैसे परफॉर्म करना है। तो ये मेरे पास ये एक पोलराइज अनपोलराइज लाइट है ना, तो कैसे कंफर्म करूं कि अनपोलराइज है? तो मैं इसके सामने डाइकोर रखता हूं और अब डाइकोर को रोटेट करता हूं। क्या रोटेट करने से इंटेंसिटी पर कोई फर्क पड़ रहा है? नहीं। क्या लाइट गायब हो रही है? नहीं। इसका मतलब ये जो लाइट है इसकी वाइब्रेशंस हर प्लेन में है। जब भी मैंने इसको रोटेट किया तब भी कोई ऐसा प्लेन नहीं आया जहां उसकी लाइट पूरी की पूरी ब्लॉक हो गई हो, क्योंकि उसकी वाइब्रेशन हर प्लेन में है। तो जहां जहां मैं रोटेट करता जाऊंगा वो उस प्लेन की वाइब्रेशंस को आगे अलाउ करता जाएगा और इस वजह से हमेशा लाइट नजर आती रहेगी। अब मैंने इसके सामने ये रख दिया, अब आपको मालूम है जब मैं इसके सामने रख दूंगा, अब जो आप देख रहे हैं वो कौन सी लाइट है, वो अनपोलराइज लाइट है, ठीक है। अब मैं इसको कैसे कंफर्म करूंगा कि ये जो लाइट आप देख रहे हैं ये अनपोलराइज है? तो मैं इसके सामने एक और डाइकोर रखता हूं और जब मैं उस डाइकोर को रोटेट करूंगा तो आप देखेंगे एक वक्त आएगा कि हमारे पास जो लाइट है वो तकरीबन सारी की सारी ब्लॉक हो जाएगी। इसका मतलब यहां डाइकोर इस पोजीशन में लाइट को अलाउ कर रहा है, लेकिन जैसे जैसे डाइकोर रोटेट हो रहा है तो लाइट की इंटेंसिटी कम होते होते एक वक्त आ रहा है लाइट बिल्कुल ब्लॉक हो गई है। इसका मतलब ये हुआ कि पहले डाइकोर से गुजरने के बाद जो लाइट थी वो पोलराइज हो चुकी थी। यही वजह है कि सेकंड डाइकोर को रोटेट करने से उसकी इंटेंसिटी रिड्यूस हुई। और जब ये सिचुएशन आई कि ये light vertically plane polarize light है और जो डाइकोर पड़ा है उसके क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस हॉरिजॉन्टल है, तो फिर ये इसमें से पास नहीं कर पाएगी, इसलिए कोई लाइट नहीं मिलेगी। तो यहां से दो बातें पता चली, और वो दो बातें क्या है। पहली बात हमें ये पता चली कि लाइट की Polarization हो सकती है, इसका मतलब लाइट ट्रांसवर्स वेव हुई, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। दूसरी बात आप लोगों ने ये याद रखनी है कि लाइट पोलराइज है या अनपोलराइज है, इसको चेक करने का तरीकेकार क्या है, पोलराइड को रोटेट करें। रोटेट करने से अगर इंटेंसिटी चेंज ना हो तो वो अनपोलराइज लाइट है, उसकी वाइब्रेशन हर प्लेन में। और अगर इंटेंसिटी रिड्यूस हो और होते होते एक वक्त आ जाए कि जीरो हो जाए, तो इसका मतलब फिर वो जो लाइट है वो पोलराइज लाइट है। ये मेथड जो मैंने पोलराइज करने का आपको बताया ये सिलेक्टिव एब्जॉर्प्शन है। इसके अलावा भी मेथड्स हैं जिनको बुक ने इतना डिस्कस नहीं किया। लाइट जब किसी सरफेस से रिफ्लेक्ट होती है तब भी हमारे पास वो पोलराइज हो जाती है, जब वो रिफ्लेक्ट होती है किसी क्रिस्टल में से तो पोलराइज हो जाती है। स्कैटरिंग के जरिए जो है लाइट वो भी पोलराइज हो जाती है। हमारे इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लाइट सोर्सेज हैं जो अनपोलराइज लाइट एमिट करते हैं, जैसे टॉर्च, लेकिन बहुत से ऐसे लाइट सोर्सेज भी हैं जो पोलराइज लाइट एमिट करते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे पास ये जो मोबाइल स्क्रीन से लाइट एमिट हो रही है, अब मेरा जहन में ये ख्याल आता है कि ये पोलराइज है या अनपोलराइज, तो आम आंख इसका फ़र्क नहीं देख सकती, आम आंख को दोनों लाइट एक जैसी नज़र आती है। तो इसका तरीक़ेकार क्या है? इसका तरीक़ेकार वही है जो मैंने आपको बताया कि इसके सामने एक पोलराइड रखें और उसको रोटेट करके चेक करें क्या इंटेंसिटी पे फ़र्क पड़ता है। तो ये देखिए जी, मैंने इसके सामने अब ये पोलराइड जो रखा है इसको मैं रोटेट कर रहा हूँ और आप देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है, उसकी इंटेंसिटी को यहाँ लाइट बहुत ज़्यादा पास करी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आप देख रहे हैं कि लाइट जो है वो रिड्यूस होते होते ब्लॉक होगी पूरी की पूरी। तो इसका मतलब ये जो लाइट है ये भी फिर कौन सी लाइट हुई, क्योंकि रोटेशन होने से इंटेंसिटी को फ़र्क पड़ रहा है, तो ये भी पोलराइज लाइट हुई। तो बहुत से आपके मोबाइल्स हैं, बहुत से डिफरेंट गैजेट्स हैं जो कि पोलराइज लाइट ही एमिट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस पोलराइज लाइट का फ़ायदा क्या है, ये Ordinary light से क्यों बेहतर है, ये अब हम देखेंगे नेक्स्ट बोर्ड पे। तो चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड। बच्चों आप देख रहे हैं कि ये ग्लेयर कितना इरिटेटिंग होता है और ख़ासतौर पर फोटोग्राफी में ये सारी डिटेल्स जो हैं उसको गायब कर देता है। तो इस ग्लेयर को रिड्यूस करने के लिए हम पोलराइड इस्तेमाल करते हैं। तो जब आप पोलराइड इस ग्लेयर के सामने लेकर आते हैं तो उससे लाइट की इंटेंसिटी काफ़ी रिड्यूस हो जाती है। तो ग्लेयर पहले तो बहुत ज़्यादा लाइट होती है, लेकिन जब आप इसको लेकर आते हैं तो लाइट की इंटेंसिटी बहुत रिड्यूस हो जाती है। इसलिए फोटोग्राफर्स जो हैं, जहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्लेयर प्रोड्यूस हो रहा हो, जैसे किसी झील के किनारे अगर शूटिंग कर रहे हैं या समुंदर के किनारे, तो वहाँ सूरज की रोशनी जब पानी के ऊपर पड़ती है तो बहुत ज़्यादा चमक पैदा होती है, जैसे मैंने आपको दिखाया। तो फिर वो एक फ़िल्टर इस्तेमाल करते हैं, वो पोलराइजिंग फ़िल्टर होता है, तो उसको कैमरे के ऊपर लगा देते हैं, जिससे रिड्यूस हो जाती है लाइट की इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा। बच्चों आप लोगों को मालूम है कि प्राइवेसी के लिए हम विंडोज़ पर अक्सर कर्टन या पर्दा डाल देते हैं, ठीक है, लेकिन अब हमारे पास कर्टन लेस विंडोज़ भी आ गई हैं। वो कैसे काम करती हैं, उसमें पर्दा नहीं होता, लेकिन उसके जो ग्लास होता है वो ख़ास पोलराइड मटेरियल से बना होता है। उसको रोटेट करने से आप लाइट की इंटेंसिटी भी कंट्रोल कर सकते हैं जो उस रूम में एंटर हो रही है, और आप बिल्कुल लाइट की इंटेंसिटी को ज़ीरो भी कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपके पास ये वो विंडो है स्पेशल मटेरियल से बनी, इसमें दो शीट्स होंगी, ठीक है। आप जब एक शीट को रोटेट करेंगे तो अभी तो लाइट आपको आर पार दिख रहा है, ठीक है, लेकिन जैसे जैसे आप इसको रोटेट करेंगे लाइट की इंटेंसिटी कम होती जाएगी और परपेंडिकुलर होने पर आप देखेंगे बिल्कुल बाहर से आप दूसरी तरफ नहीं देख सकते। इसका मतलब आप इसी को एज ए कर्टन इस्तेमाल कर लेंगे। तो जब आप चाहते हैं कि कर्टन जो है वो विंडो के आगे हो तो आप इसको रोटेट करेंगे और इस तरह से नज़र आना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमारे पास पोलराइड की वजह से ही हम इसको बना सकें, ठीक है। उसके बाद पॉइंट नंबर थ्री है कंट्रोल ऑफ हेडलाइट ग्लेयर। ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि अक्सर जब गाड़ियाँ रात के टाइम आप देखते हैं कि गाड़ियों की जो रोशनी होती है वो बहुत ज़्यादा ग्लेयर प्रोड्यूस करती है, तो उस ग्लेयर को रिड्यूस करने के लिए हम ऐसे ग्लासेस इस्तेमाल करते हैं जो पोलराइड से बने होते हैं। उससे क्या होता है, उससे इंटेंसिटी रिड्यूस हो जाती है और इंटेंसिटी के रिड्यूस होने की वजह से आंखों पे अचानक से चमक पैदा नहीं होती, विजिबिलिटी क्लियर रहती है, ठीक है।
उसके बाद पॉइंट नंबर फोर है स्ट्रेस एनालिसिस। ठीक है, स्ट्रेस एनालिसिस क्या होता है? आपको मालूम है कि डिफरेंट मटेरियल्स होते हैं, डिफरेंट मटेरियल्स के अंदर जो स्ट्रेस होती है डिफरेंट पॉइंट पर डिफरेंट होती है, जहां से हमें अंदाज़ा हो सकता है कि यार वो कहाँ पर टूटने का ज़्यादा खतरा है मटेरियल का। तो हम यहाँ पर स्ट्रेस एनालिसिस के ज़रिए पोलराइड को इस्तेमाल करते हुए ये पता लगा सकते हैं कि मटेरियल के किस किस पॉइंट के ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस है और किस किस पॉइंट पर कम स्ट्रेस है। तो उसके लिए बच्चों आप क्या करेंगे, उसके लिए मिसाल के तौर पर ये मेरे पास एक प्लास्टिक का मटेरियल है जिसमें डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट स्ट्रेस है, तो हम कैसे इसको पता लगा सकते हैं? तो उसके लिए हम दो पोलराइजिंग फिल्टर्स लेंगे और उनके दरमियान में इसको रखेंगे। तो जब आप देखेंगे उसको गौर से तो आपको नज़र आ रहा है कि डिफरेंट कलर्स में स्ट्रेस नज़र आ रही है कि कहाँ पर स्ट्रेस ज़्यादा है कहाँ पर स्ट्रेस कम है। तो हम चीज़ों का अंदाज़ा लगा सकते हैं, उनका स्ट्रेस एनालिसिस कर सकते हैं, बल्कि इसको एक स्पेशल नाम भी हम देते हैं और वो है फोटो इलास्टिसिटी। तो स्टूडेंट्स ये हो गए हमारे पास चार एप्लीकेशंस। अब हम ज़रा डिस्कस करते हैं कि ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या होती है। कुछ मटेरियल्स और कुछ सॉल्यूशंस ऐसे होते हैं कि वो प्लेन ऑफ Polarization जो होता है उसको रोटेट कर देते हैं। यानी अगर लाइट वर्टिकल एंटर हो रही है, उसका प्लेन ऑफ Polarization वर्टिकल है, तो उस मटेरियल में से गुजरने के बाद उसका प्लेन ऑफ Polarization रोटेट कर जाता है। तो अगर वेव ऐसे आ रही थी तो उसमें से गुजरने के बाद अब वेव ऐसे जाना शुरू हो। तो ऐसी सिचुएशन को हम कहते हैं कि ऑप्टिकल एक्टिविटी है। जैसे शुगर का जो सॉल्यूशन है वो ऑप्टिकल एक्टिविटी का ये फिनोमेना शो करता है। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा यह है कि जितना प्लेन ऑफ Polarization रोटेट होगा उससे हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि उस सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन कितनी ज़्यादा है कितनी कम है। इस टेक्निक को हम फोटोमीट्री कहते हैं, यानी कि लाइट के ज़रिए सॉल्यूशंस की कंसंट्रेशन को फाइंड आउट करना। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का आर्टिकल। उम्मीद है आज का आर्टिकल आपको समझ में आया होगा। आपसे भी इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट आर्टिकल में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।